हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, जो आप Navodaya Vidyalaya के जो छठी क्लास के विद्यार्थी हैं उनके लिए जो प्रवेश पत्र यानी कि आपकी ऑनलाइन प्रक्रिया स्टार्ट हो गई है, तो उसके बारे में पूरी डिटेल में बताने वाला हूँ। ठीक है, उसका सिलेबस क्या रहेगा और क्या इसकी तिथि स्टार्ट हो रही है और कब इसका पेपर होना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। तो बात करते हैं दोस्तों, सबसे पहले छठवीं में प्रवेश की प्रक्रिया शुरू हुई। ठीक है, ये तो आपका जो न्यूज़पेपर की कटिंग थी वो मैंने ली है, फिर आगे मैं वेबसाइट पे जाके भी आपको पूरी प्रक्रिया में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, इसमें दिया है कि जो Navodaya Vidyalaya है दोस्तों, उसकी कक्षा छठी के लिए जो सत्र रहेगा 2021-22 के लिए प्रवेश प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, आपको ये वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, है ना, W W dot Navodaya dot government dot in पर। ठीक है, अब मैं पूरी प्रक्रिया आपको बताता हूँ। इसमें सब कुछ चीज़ दे रखी है कि आपको क्या करना पड़ेगा। ऑनलाइन आवेदन प्रमाण पत्र में फ़ोटो सहित आवेदक और विद्यार्थी के जो परिजन हैं उनके दोस्तों हस्ताक्षर होने हैं, ये याद रखिएगा। ठीक है, फ़ोटो पे। फिर बात करना है क्या कि जो वर्तमान सत्र 2020-21 में जिले के किसी भी सरकारी अथवा गैर सरकारी मान्यता प्राप्त स्कूल की कक्षा पाँच में अध्ययन होना चाहिए। यानी कि जो बालक रहेगा दोस्तों, वो बालक का आपका जो पाँचवीं क्लास में अध्ययन होना चाहिए उसका, ठीक है, पाँचवीं क्लास में होना चाहिए बालक। अब बात करते हैं दोस्तों, जो आवेदन की अंतिम तिथि है वो दी है इन्होंने 30 नवंबर 2020 दी है। ठीक है, और परीक्षा दी है इन्होंने जो आपकी होने की है वो रहेगी 20 अप्रैल 2021 को, और सुबह टाइम दे रखा साढ़े ग्यारह बजे का। तो इतनी चीज़ तो यहाँ पे आपकी क्लियर हो जाती है कि साहब आखिरी तारीख 30 नवंबर है और पेपर आपका 10 अप्रैल 2021 को होगा साढ़े ग्यारह बजे। ठीक है, अब मैं आपको वेबसाइट पे लेके चलता हूँ, उस पर आपको क्या करना पड़ेगा, सर्च क्या करना है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको गूगल करना है। जैसे आप गूगल पे क्लिक करोगे दोस्तों, वहाँ पे आपको Navodaya Vidyalaya government dot in आपको सर्च करना है। ठीक है, गूगल पे आपको सर्च करना है। जैसे आप गूगल पे सर्च करोगे इस प्रकार की कुछ प्रक्रिया आ जाएगी। उसके बाद आपको आगे कुछ इस प्रकार का वहाँ पे पेज दिखेगा। ठीक है, अब पेज दिखेगा तो ऊपर कुछ इस प्रकार का नोटिफिकेशन वगैरह होगा वहाँ पे दोस्तों। ठीक है, तो उसको क्या करना है, थोड़ा साइड में ले जाके यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है इस जगह पे, तो ये आपका यहाँ से हट जाएगा। हटने के बाद दोस्तों आपको ये आपका पूरा पेज दिख जाएगा जो Navodaya Vidyalaya का है। ठीक है, इसको नीचे आपको क्या करना है, स्क्रॉल करना है दोस्तों, है ना, इस प्रकार से। आप जैसे स्क्रॉल करोगे आपको ये यहाँ पे कुछ चीज़ें नज़र आएंगी। तो वहाँ पे क्या करना है अपने को, आपको यहाँ पे क्लिक करना है एडमिशन्स इन JNV, है ना, क्योंकि Navodaya Vidyalaya में एडमिशन का फॉर्म यहीं से आपको मिल जाएगा। अब जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, आप आगे बढ़ना, आगे बढ़ोगे तो आपको कुछ इस प्रकार का नज़र आएगा, एडमिशन एनरोलमेंट नंबर, इन पे क्लिक नहीं करना है। थोड़ा नीचे जाओगे तो यहाँ पे क्लास आपको मिल जाएगा कि हमें सिक्स क्लास में करना है, नाइन्थ में करना है या इलेवंथ क्लास में करना है। तो अभी हम सिक्स क्लास की बात कर रहे हैं दोस्तों, सिक्स क्लास में यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे अपन क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी आ जाएगा दोस्तों, है ना, क्या आपकी एलिजिबिलिटी होना चाहिए वो सारी आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप आगे जाएंगे दोस्तों, थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे दिया है कि 20 भाषाओं में आपका ये पेपर है और 20 भाषाओं में ही नोटिफिकेशन है, ठीक है। तो उसमें भाषाएं आपको मैं बता दूंगा कौन-कौन सी है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ आपका पेपर जो आना है वो कैसा आना है दोस्तों। तो देखो, मेंटल एबिलिटी से दोस्तों आपको 60 मिनट मिलेंगे और 50% वेटेज रहेगा पेपर का, यानी 50% पेपर का आएगा रहेगा आपका मेंटल एबिलिटी का। दूसरा है अर्थमेटिक, तो अर्थमेटिक में आपको 30 मिनट का टाइम रहेगा, यानी कि टोटल आपको एक साथ दिया जाएगा वो, लेकिन आपका जो 25% एरिया रहेगा वो अर्थमेटिक का रहेगा और जो भाषा यानी लैंग्वेज का रहेगा पच्चीस पच्चीस प्रतिशत रहेगा। तो कुछ इस प्रकार से आपका पेपर आएगा, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों। फिर हम बात करते हैं आगे, आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो ये भाषाएं आ जाएंगी। आपको इंग्लिश में करना है तो इंग्लिश में कर सकते हैं, बंगाली में कर सकते हैं, मिजो में कर सकते हैं, उड़ीसा, यानी जितनी भी जो भी भाषा में आप करना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं, है ना। यहाँ पे आपका हिंदी भी दिया है, हिंदी में भी कर सकते हैं आप, उर्दू, तेलुगु, तमिल, जिसमें करना है उसमें कर सकते हैं। तो ये कुछ प्रक्रिया थी। अभी फ़िलहाल इसका जो ऑनलाइन है सिस्टम, इसमें अप्लाई करने के लिए कोई लिंक अभी खुला नहीं है दोस्तों। जैसे इसका लिंक खुलेगा मैं आपको एक वीडियो के माध्यम से या फिर इसी में कमेंट के माध्यम से आपको सूचना मैं दे दूंगा दोस्तों, तो आप वहां से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अभी फ़िलहाल कोई लिंक नहीं है यहाँ पे, ठीक है। बाकी 20 आपको तारीख दे दी है कि नवंबर अब इसमें आखिरी मंथ है और आपके पेपर अप्रैल में रहेगा। तो जैसे ही लिंक खुलती है मैं आपको बता दूंगा कि यहाँ से आपको अप्लाई करना है। बाकी आप जानकारी देख सकते हैं कि किन किन भाषाओं में आप दे सकते हैं पेपर और ये आपका किस प्रकार का पेपर रहेगा। इतनी सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे बता दी है। और आपको नोटिफिकेशन वहाँ पे देखना है तो आप एलिजिबिलिटी जो एरिया अपन ने देखा है वहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप एलिजिबल हो या नहीं हो इसके लिए। तो इतनी जानकारी आपके लिए है साथियों, और जैसे ही आपकी आता है लिंक वगैरह कुछ भी तो मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगा। धन्यवाद साथियों।